हे वाई टी बी एस की हालचाल, welcome back to the channel. दोस्तों एक साल हो गया लगभग मेरे को बाहर किसी भी हिल स्टेशन पे गए हुए, क्योंकि मुझे याद है जो पिछले साल जब कोरोना फैला था तो वो लगभग फेब और मार्च के मिड में ही फैला था और उसके बाद से हम लोग घरों में कैद होकर के रह गए। किसी भी हिल स्टेशन पे मैं इस दौरान में नहीं जा पाया, ना ही मेरे फैमिली का कोई और मेंबर या मेरे को लगता है और भी बहुत सारे मेरे जैसे लोग नहीं जा पाए। लेकिन अब क्योंकि कोविड का असर धीरे धीरे कम हो रहा है और लोगों ने अब ट्रैवलिंग करना स्टार्ट कर दिया है, तो मैंने भी सोचा कि ट्रैवल करना स्टार्ट किया जाए थोड़ा थोड़ा करके अपनी फैमिली के साथ। अब मैं जा रहा हूं दिल्ली से कालका होते हुए shimla, और उस पूरी यात्रा को मैं कैमरे में कैद करके लाऊंगा आप लोगों के लिए, अपना एक्सपीरियंस बताऊंगा। पहले भी मैंने shimla पर कई सारे वीडियो आपके लेकर के आया हूं, लेकिन ये वीडियो और भी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है, ब्रीफ में होने वाली है। बहुत सारी कैमरा एक्सेसरीज मैंने ऑलरेडी परचेस कर ली हैं आप लोगों के लिए और अपने होटल को बुकिंग करा लिया है, ट्रेन को बुकिंग करा लिया है। बस वहां पर जा कर के रिक्वायरमेंट है अपने ट्रांसपोर्टेशन को फिक्स करने की, वो आराम से हो जाऊंगा। लेकिन मैं आपके साथ आज शेयर करना चाहता था अपना डिटेल्ड प्लान, क्योंकि उसी डिटेल्ड प्लान को फॉलो करके आप में से बहुत सारे ऐसे मेरे व्यूवर्स हैं जो अपना खुद का दिल्ली से shimla का प्लान पूरा कर सकते हैं। तो मैंने जो रिसर्च करी, एनालिसिस किया, अपने एक्सपीरियंस को आज आप लोग के साथ शेयर करना चाहता हूं, क्योंकि आप लोग मेरे अपने लाइफ के इंटीग्रल पार्ट हो चुके हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताने जा रहा हूं कि मैं किस मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट का यूज कर रहा हूं। दोस्तों मैं प्रीफर कर रहा हूं वाया ट्रेन जा रहा हूं, सेफ जर्नी क्योंकि होती है ट्रेन के अंदर और बड़ा मजा भी आता है, खास करके वजह होती है shimla की टॉय ट्रेन देखना। तो कैसे मैंने प्लान बनाया है आपको एक बार बताने जा रहा हूं। मैंने सब कुछ नोट डाउन कर लिया अपने प्लान को। सबसे पहले ट्रेन में मैं आपको सीक्वेंस बता रहा हूं। न्यू दिल्ली से कालका शताब्दी हम पकड़ेंगे सुबह सात बजकर के चालीस मिनट पर और यह पहुंचाएगी हमें इलेवन फोर्टी फाइव, ग्यारह बजकर के पैंतालीस मिनट पे। सबसे पहले कालका, न्यू दिल्ली से कालका हम पहुंचेंगे। गाड़ी संख्या है zero two zero double one. Chair car हमने कर रखी है, हालांकि एग्जीक्यूटिव कार भी होती है, उसका किराया ज़्यादा होता है। और अभी शताब्दी ट्रेन में आपकी कैटरिंग की भी सुविधा उपलब्ध नहीं है, आपको नाश्ता वाश्ता कुछ भी नहीं मिलने वाला है, इसलिए ट्रेन का जो फेयर है अभी कम आ रहा है, छः सौ पंद्रह रुपये एक व्यक्ति का फेयर है, सिक्स वन फाइव रुपीज़। अब चलते हैं, न्यू दिल्ली से हम पहुंच चुके हैं कालका। कालका से फिर मैंने आगे टिकट बुक करवाई है shimla फेस्टिवल स्पेशल। दोस्तों इस समय जितनी भी ट्रेन है सबके आगे स्पेशल लगा हुआ है, कोविड काल में जो भी चल रही है इस वजह से। Zero four five one five ये ट्रेन की संख्या है। चेयर कार इसके अंदर बुक कराई है, हालांकि फर्स्ट क्लास भी होता है, करवाया था लेकिन थोड़ा सा उसमें इशू आ गया तो कैंसिल कराना पड़ा और फिर से चेयर कार में लेना पड़ा। बारह बज कर के दस मिनट पर ये चलती है, जहां पे शताब्दी उतारती है, बिल्कुल उसके सामने ही ये प्लेटफॉर्म पर लगती है। एक मिनट का रास्ता है केवल। बारह दस पर चलेगी, शाम को पाँच बीस पर पहुंचाती है, हालांकि थोड़ा सा लेट भी हो जाता है, पाँच बीस का इसका टाइम है प्रॉपरली। टिकट का फेयर है थ्री सेवन जीरो इस चेयर कार का। दोस्तों अब हम पहुंच चुके हैं shimla. Shimla में मैंने जो होटल बुक किया है वो सिल्वर लाइन बुक किया है, माल रोड हाई कोर्ट की पार्किंग के पास। इस होटल को मैंने किया है और ये मेरे को थ्री नाइट का पड़ा है six thousand four three hundred rupees का, तिरसठ सौ रुपये का मेरे को ये पड़ा है थ्री नाइट्स के लिए। डिलक्स रूम है, कोई भी ब्रेकफास्ट कोई भी डिनर्स के अंदर इंक्लूडेड नहीं है। हाई कोर्ट की पार्किंग के पास करने का सबसे बड़ा मेरा रीज़न ये था क्योंकि मॉल रोड पे ऊपर कोई भी गाड़ी नहीं चलती है, पैदल सब कुछ चलना पड़ता है, इसलिए मैंने ये देखा कि कम से कम ऐसा हो कि होटल तक गाड़ी पहुंच जाए और हाई कोर्ट पार्किंग से निकल करके माल रोड के नीचे से रास्ता है सिल्वर लाइन होटल के लिए, वहां तक गाड़ी आराम से पहुंच जाती है। उनके पास खुद लगभग दस गाड़ियों की पार्किंग है, तो अगर आप गाड़ी भी ले जाएंगे तब भी वहां पर गाड़ी आप पार्क कर सकते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर माल रोड के पास आप होटल कर रहे हैं तो पिछली बार मैं जब गया था तो होटल श्रृंगार में रुका था, हाई कोर्ट की पार्किंग के सामने, और ये हाई कोर्ट के पार्किंग के नीचे है, बिल्कुल उससे दो मिनट की दूरी पर है होटल सिल्वर लाइन। अगर आप कभी जाएं तो इसको कर सकते हैं अगर आपकी इच्छा करे। मैं आपको बताना चाह रहा था shimla के अंदर अगर आप माल रोड के पास होटल कर लेते हैं, माल रोड पे होटल कर लेते हैं, हालांकि बहुत लग्जरी नहीं होता है, लेकिन फिर भी अगर आप होटल कर लेते हैं किसी तरह से तो वहाँ से सब कुछ रीचेबल है। जितने भी लोकल पॉइंट्स हैं, चाहे जाखू टेम्पल हो गया, द रिज हो गया, स्कैंडल पॉइंट हो गया, लक्कड़ बाजार हो गया, खुद मॉल रोड हो गया, द लिफ्ट हो गया, कालीबाड़ी मंदिर हो गया, ऐसे बहुत सारे वहाँ पे प्लेसेस हैं जिनको आप आराम से घूम सकते हैं, पैदल जा सकते हैं। क्राइस्ट चर्च हो गया, डकैती थिएटर हो गया, बहुत सारे ऐसी लोकेशंस हैं, रोपवे हो गया जाखू मंदिर का, आराम से रीचेबल है अगर आप माल रोड पे कर लेते हैं। इसके साथ साथ माल रोड पे शाम के टाइम में बहुत ही अच्छी वाइब्स आती हैं, बहुत ही रोमांटिक प्लेस हो जाता है और बहुत सारे अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट हैं जहां पर जा करके अगर आप होटल का फूड इंजॉय ना करें, जब भी मैं जाता हूं तो होटल में मैं कभी भी फूड को नहीं लेता हूं, ब्रेकफास्ट जरूर कर सकता हूं चाय वाय लेकर के, लेकिन फूड को मैं इंजॉय नहीं करता होटल में। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि वहाँ के लोकल फूड किस तरह से आप इंजॉय कर सकते हैं, वो मेरी कोशिश होती है। उसके बाद वहाँ पर जो घूमने फिरने का प्लान है, जब मैं जाऊँगा माल रोड पर तो लोकल जितने भी ट्रांसपोर्ट वाले हैं वो cheap and best option provide कर लेते हैं। थोड़ा सा बार्गेनिंग उनके साथ करनी पड़ती है, लेकिन ऑन सीजन में वो बार्गेनिंग लगभग ना के बराबर होती है, फिर भी बहुत ही कॉम्पिटिटिव रेट्स होते हैं। अगर आप कुफरी जाएंगे, नालदेहरा जाएंगे तो लगभग आपको आई थिंक सत्रह सौ, अठारह सौ, दो हज़ार, ढाई हज़ार के बीच में कैब मिल जाएगी, तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। पहले तो हिमाचल की बस भी चलती थी, लेकिन आज वो कोविड की वजह से नहीं चल रही। लेकिन चार सौ रुपये में जब वो चलती थी तो चार सौ रुपये में वो चार पाँच पॉइंट आपको घुमा देती थी। अब वो नहीं चल रही आई थिंक इस टाइम, तो उसको तो हम नहीं कर सकते, लेकिन और सस्ते में कर लेते अगर वो चल रही होती तो। आगे कभी आप जाएँ चल रही हो तो हिमाचल की वहाँ पर बस आती है, आप माल रोड पर पता कर लीजिएगा, वहीं से बुकिंग करा के पास में से ही उसको आप करके हिमाचल के जो लोकल पॉइंट्स हैं वो आप घूम सकते हैं। लोकल पॉइंट मतलब जैसे कुफरी हो गया, नालदेहरा हो गया, इन सब जगहों पर जाती है जो भी घुमाने के लिए होते हैं। तो दोस्तों अब हम लोग, मैंने आपको बता दिया किस तरह से हम shimla पहुंचेंगे न्यू दिल्ली से, उसके बाद होटल के बारे में जानकारी दे दी, उसके बाद ट्रांसपोर्टेशन के बारे में जानकारी दे दी। लोकल साइट सीइंग के लिए तो कुछ भी नहीं करना, सब कुछ मॉल रोड पर ही है और होटल भी हमने मॉल रोड पर कर रखा है, तो कुछ भी खर्च करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। जाखू मंदिर जाना होगा तो रोपवे के थ्रू कर लेंगे, जो भी रोपवे का चार्ज है वो हम पे कर देंगे। अब बात कर लेते हैं जब वापस आना होगा तो उसका क्या प्लान बनाया है। वापस आने के लिए दोस्तों मैंने जो ट्रेन बुक करी है वो बुक करी है shimla कालका स्पेशल टॉय ट्रेन बुक करी है, zero four five three zero train का नंबर है। अगेन चेयर कार बुक करी है, फर्स्ट क्लास नहीं मिला। छः बजकर के पैंतीस मिनट यानी कि अट्ठारह पैंतीस पर चलेगी और रात को तेईस बज के पैंतीस मिनट पर पहुंचा देगी। एक सौ सैंतालीस रुपये मात्र इसका किराया, क्योंकि स्लोप में चलती है इसलिए कोयला कम लगता है, इसलिए ये चार्ज भी कम लेती है। दोस्तों ये कनेक्टिंग ट्रेन है, इसके बाद तेईस पैंतीस पर जब ये पहुंचती है तो जो कनेक्टिंग ट्रेन जिसका नाम अब नेताजी एक्सप्रेस स्पेशल पड़ गया है zero two three one two chair, इसके अंदर हमने स्लीपर बुक किया है अब की बार, और ये चलती है तेईस बज के पचपन मिनट से और सुबह छः बज के दस मिनट पर पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुंचा देती है। पुरानी दिल्ली पे उतरेंगे और अपने घर हम लोग पहुंच जाएंगे। दो सौ दस रुपये का इसका मात्र किराया है एक व्यक्ति का। तो टोटल जो किराया मैंने यहाँ पर बनाया, कालका शताब्दी छः सौ पंद्रह, shimla फेस्टिवल स्पेशल जो टॉय ट्रेन थी तीन सौ सत्तर जाते टाइम चेयर कार, उसके बाद shimla कालका स्पेशल आते टाइम एक सौ सैंतालीस रुपये, कालका Delhi Netaji express special sleeper class ये थी दो सौ दस रुपये, तेरह सौ बयालीस रुपये हो चुका है। इसके बाद तेरह सौ बयालीस plus six thousand three hundred three night का यहाँ पर एक्सपेंस ये हमने किया। और उसके बाद जो भी वहाँ पर बाहर हम नाश्ता करेंगे, ब्रेकफास्ट करेंगे, डिनर करेंगे, लंच करेंगे, उसके चार्जेस हैं, शॉपिंग के चार्जेस हैं, प्लस वहाँ पर अगर हम कैब करते हैं तो दो हज़ार से ढाई हज़ार के बीच में वो खर्चा होने वाला है। तो इन सबको को जोड़ करके लगभग मेरे अकॉर्डिंग जो खर्चा हमारा लगभग पहुंचेगा वो बारह हज़ार से लेकर के पंद्रह हज़ार के बीच में आई थिंक पहुंचने वाला है। वन कपल के लिए ये चार्ज लगभग लगभग ऐसा ही आप लोगों का पड़ेगा अगर आप सेम इस आइटनरी को फॉलो करते हैं। ये आइटनरी दोस्तों मैंने खुद बनाई है पूरा एक्सपेरिमेंट करके। होटल के अभी जो रेंट है वो ज़्यादा चल रहा है, कुछ दिनों में अगर आप जाते हैं ऑफ सीजन में तो थोड़ा सा रेंट आपको कम मिलेगा, लेकिन कोविड की सिचुएशन की वजह से थोड़ा सा यहाँ पर रेट ज़्यादा बढ़ गया है होटलों का।
तो वो सब आपको देखना पड़ेगा। इससे चीप ऑप्शन भी अवेलेबल है, लेकिन फैमिली के साथ अगर आप जाते हैं तो कंफर्टेबल होटल मेरे अकॉर्डिंग आपको लेना चाहिए। दोस्तों अच्छा कैसा वीडियो आपको लगा इसके बारे में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इससे जुड़े हुए कोई भी सवाल अगर आपके रह जाते हैं इस मेरी आगे आने वाली जर्नी से जो चार तारीख से स्टार्ट होने वाली है, सात तारीख तक रहेगी मार्च में, बहुत सारे आगे मैं वीडियो आपके लिए लेकर के आता रहूंगा। इसी तरह की बहुत ही इंफॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग जानकारी हासिल करने के लिए हमेशा YTBHARAT channel पर बने रहें। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर तुरंत सब्सक्राइब करें, साथ ही मिल गए बेल आइकन को दबाएं, को सेलेक्ट करें, वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें ताकि मैं मोटिवेट होता रहूं इसी तरह की जानकारी आपके लिए लेकर के आने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों, नमस्कार।